नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant आज Ranchi के प्रोजेक्ट भवन सभागार में अड़सठ टॉपर को करेंगे पुरस्कृत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को वर्ष 2022 की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के अड़सठ टॉपरों को पुरस्कृत करेंगे। वे पूर्वाह्न ग्यारह बजे प्रोजेक्ट भवन सभागार में आयोजित समारोह में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल, सीबीएसई तथा आईसीएसई बोर्ड के स्टेट टॉपर, सेकेंड टॉपर तथा थर्ड टॉपर को पुरस्कृत करेंगे। इसके तहत टॉपरों को पुरस्कार राशि के अलावा लैपटॉप व मोबाइल भी दिया जाएगा। प्रत्येक स्टेट टॉपर को तीन लाख रुपए, सेकेंड टॉपर को दो लाख रुपए तथा थर्ड टॉपर को एक लाख रुपए पुरस्कार के रूप में मिलेगा। पुरस्कृत होने वालों में जैक के 25, सीबीएसई के 20 और आईसीएसई के 23 छात्र छात्राएं शामिल हैं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। बता दें कि पिछले साल विभिन्न बोर्ड के प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय टॉपरों को क्रमशः पचास हज़ार, पचहत्तर हज़ार तथा एक लाख रुपए पुरस्कार में मिले थे। इस बार राज्य सरकार ने जहां राशि बढ़ाई है, वहीं टॉपरों को लैपटॉप व मोबाइल देने का भी निर्णय लिया गया है। राजधानी Ranchi में बारिश के बाद तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। Ranchi के अलावा पलामू में भी शाम को तापमान गिर गया है। गढ़वा में झमाझम बारिश के साथ ओलावृष्टि हुई है, जिससे फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचाने की आशंका है। मौसम विभाग के मुताबिक Ranchi में अधिकतम तापमान 0.3 डिग्री घट गया, जबकि पलामू के डाल्टनगंज के तापमान में 2.7 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। हालांकि जमशेदपुर के तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है। बता दें, जमशेदपुर में रविवार को अधिकतम तापमान में 0.8 डिग्री सेंटीग्रेड और न्यूनतम तापमान में 1.2 डिग्री सेंटीग्रेड की गिरावट दर्ज की गई। राजधानी Ranchi का अधिकतम तापमान 0.3 डिग्री घटकर 32.4 डिग्री सेल्सियस रह गया है। सी टेट अभ्यर्थी का j-tet परीक्षा में बैठने की सरकार से मांग। सी टेट पास अभ्यर्थियों ने j-tet परीक्षा में बैठने की अनुमति देने की राज्य सरकार से मांग की। रविवार को ऑक्सीजन पार्क में झारखंडी सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ की बैठक हुई, जिसमें राज्य भर से 200 से अधिक की संख्या में सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी जुटे और आगे की रणनीति पर चर्चा की। सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ के संयोजक सह प्रदेश अध्यक्ष सूरज मंडल ने कहा है कि आने वाली शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से पहले सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को इसमें शामिल नहीं किया जाता है तो वे लोग अदालत से गुहार लगाएंगे। राज्य स्तर पर व्यापक आंदोलन भी किया जाएगा। बता दें, सी टेट अभ्यर्थी Ranchi की आशा कुमारी ने बताया है कि सात साल बीत गए, लेकिन अब तक शिक्षक की नियुक्ति Jharkhand में नहीं हुई। हम चाहते हैं कि अन्य राज्य की तरह सी टेट पास अभ्यर्थियों को भी j-tet परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाए।
सीसीएल मैराथन में पुरुष वर्ग में जमशेदपुर के अर्जुन टुडू को प्रथम स्थान। कोल इंडिया लिमिटेड के तत्वावधान में रविवार को Ranchi में कोल इंडिया मैराथन का आयोजन किया गया। मोराबादी स्थित बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम से फुल मैराथन दौड़ शुरू हुई और पिठोरिया से वापस बिरसा मुंडा स्टेडियम आई। बता दें, फुल मैराथन में बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर पुरुष वर्ग में जमशेदपुर के अर्जुन टुडू ने जीत दर्ज की है। उन्हें तीन लाख प्राइज मनी दिया गया। वहीं महिला वर्ग में हरियाणा की सोनिका ने प्रथम स्थान प्राप्त कर तीन लाख कैश मनी जीता है। पुरुष वर्ग में अनिल कुमार सिंह ने दूसरा, कुलदीप सिंह ने तीसरा और अर्जुन प्रधान ने चौथा, वहीं विजय ने पांचवा, विनोद कुमार ने छठा और राकेश राजपूत ने सातवां स्थान प्राप्त किया। वहीं महिला वर्ग में तामसी सिंह ने दूसरा, निर्मा बेन ने तीसरा, रेनू ने चौथा, ज्योति ने पांचवा, अश्विनी ने छठा और श्यामली ने सातवां स्थान प्राप्त किया है। पुलिस और टीपीसी उग्रवादी के बीच फायरिंग, एक गिरफ्तार। हजारीबाग और Ranchi के सीमांत क्षेत्र दामारू जंगल में पुलिस और टीपीसी उग्रवादी के बीच मुठभेड़ हो गई, जहां दोनों ओर से करीब 50 राउंड फायरिंग हुई। पुलिस बल को भारी पड़ता देख टीपीसी का एरिया कमांडर पहाड़ी उर्फ रामेश्वर महतो समेत पांच उग्रवादी भाग निकले, जबकि एक उग्रवादी शंकर कुमार महतो पकड़ा गया। बता दें, हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे ने बताया है कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि हजारीबाग और Ranchi जिला की सीमा पर स्थित डमारू जंगल में टीपीसी उग्रवादी संगठन के सक्रिय सदस्य एरिया कमांडर पहाड़ी उर्फ रामेश्वर महतो, विक्रम उर्फ मुनेश्वर कांझू, गुरुदेव प्रताप उर्फ दिवाकर सहित कई अन्य सदस्य किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए एकत्रित हुए हैं। विधायक लोबिन हेम्ब्रम को चाहिए और सुरक्षा। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के बोरियो से विधायक लोबिन हेम्ब्रम को और सुरक्षा की दरकार है। फिलहाल उनकी सुरक्षा में दो सशस्त्र गार्ड तैनात हैं, लेकिन इसे वे पर्याप्त नहीं मान रहे। उन्होंने जान के खतरे का अंदेशा बताते हुए पुलिस मुख्यालय से इस बाबत गुहार लगाई है। उल्लेखनीय है कि लोबिन हेम्ब्रम झामुमो नेतृत्व के खिलाफ मुखर रहे हैं। वे लगातार नीतिगत विषयों पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ बोलते हैं। विधानसभा के बजट सत्र में भी वे लगातार सरकार के खिलाफ बोलते रहे हैं। जब भाजपा के सदस्य नियोजन नीति के सवाल पर आसन के समक्ष आकर नारेबाजी करते थे तो लोबिन हेम्ब्रम भी अपनी सीट पर खड़े होकर सवाल उठाते थे। देवघर से पटना के लिए सीधी विमान सेवा शुरू। देवघर एयरपोर्ट से पटना के लिए रविवार से विमान सेवा शुरू हो गई है। देवघर से सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर उद्घाटन फ्लाइट बारह लोगों को लेकर पटना के लिए उड़ान भरी। देवघर से पटना की दूरी यह फ्लाइट एक घंटे में तय करेगी। बता दें, उद्घाटन फ्लाइट से पटना जाने वाले यात्रियों को देवघर एयरपोर्ट पर सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बधाई दी। इधर देवघर एयरपोर्ट से Ranchi के लिए सीधी उड़ान सेवा सोमवार से शुरू हो रही है। पहले दिन उद्घाटन फ्लाइट से Ranchi जाने के लिए रविवार देर शाम तक 25 लोगों ने बुकिंग कराई थी।
ईस्ट जोन जूनियर हॉकी प्रतियोगिता, Jharkhand की दोनों टीम बनी champion. East zone junior hockey प्रतियोगिता में Jharkhand ने इतिहास रच दिया है। बता दें, Jharkhand की महिला और पुरुष दोनों टीमें चैंपियन बनी हैं। महिला टीम ने मिजोरम को पेनल्टी शूट आउट में हराया, जबकि पुरुष टीम ने उड़ीसा को तीन एक से हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। इस प्रतियोगिता का आयोजन हॉकी Jharkhand और जिला प्रशासन खूंटी के संयुक्त तत्वावधान में खूंटी के Astroturf hockey stadium Birsa college campus में उन्नीस से छब्बीस मार्च तक किया गया। बता दें, महिला वर्ग में हॉकी Jharkhand और हॉकी मिजोरम के बीच हुआ, जिसमें मैदानी खेल के दोनों ही टीम दो दो गोल की बराबरी पर रही। इसके बाद पेनल्टी शूट आउट में Jharkhand ने दो एक से मैच जीत लिया है। cm Hemant परिवार संग देवरी मंदिर पहुँचे। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तमाड़ स्थित देवरी मंदिर में पूरे परिवार के साथ दर्शन किया और पूजा अर्चना की। इस दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी और बच्चों के साथ आरती लेते हुए नजर आए। उन्होंने राज्य की उन्नति, सुख समृद्धि, शांति और सद्भाव की भी कामना की है। बता दें कि देवरी मंदिर में माता की उन्होंने विधिवत तरीके से पूजा की। उनके साथ उनकी पत्नी कल्पना सोरेन भी नजर आई। पूजा करने के दौरान वहां मौजूद पंडित के द्वारा उनके कलाई पर रक्षा सूत्र भी बांधा गया। सफ़ेद शर्ट के ऊपर उन्होंने चुनरी रखी हुई थी। वहीं आसपास के लोग अपने मुख्यमंत्री को देखने के लिए भीड़ जमा कर खड़े थे। बेरोजगारों को कौशल ट्रेनिंग कराएगी सरकार। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री सारथी योजना पहली अप्रैल से लागू होगी। बता दें, चालू वित्तीय वर्ष में यह योजना शुरू नहीं हो सकी। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इसे आगामी वित्तीय वर्ष की शुरुआत से ही लागू करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री सारथी योजना में चार उप योजनाएँ शामिल हैं, जिनमें तीन पूर्व से संचालित हैं। बता दें, दो हज़ार तेईस चौबीस में अस्सी प्रखंडों में से ऐसे केंद्र खोलने की योजना है। इस योजना के तहत गैर आवासीय प्रशिक्षण पर जाने वाले बेरोजगार युवकों को उनके घर से प्रशिक्षण केंद्र तक आने जाने के लिए प्रति माह एक हज़ार रुपये की राशि भी डीबीटी के माध्यम से दी जाएगी। Jharkhand को जल्द मिलेगी वंदे भारत ट्रेन। राज्य के लोगों के लिए एक खुशखबरी है। बता दें, Jharkhand को जल्द ही वंदे भारत ट्रेन मिलने वाला है। जी हां, मीडिया सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार हावड़ा से Ranchi के लिए जल्द ही वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलेंगी। सबसे खास बात यह है कि ऐसे में Ranchi हावड़ा की दूरी मात्र पाँच घंटे में पूरी हो जाएगी। खबरों की माने तो देश के 40 अलग अलग रूटों पर रेल मंत्रालय यह ट्रेन चलाने की योजना बना रहा है, जिसमें Ranchi हावड़ा भी शामिल है। हालाँकि अभी तक इसके लिए कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। प्रत्येक मंगलवार बंद रहेगा बेतला नेशनल पार्क। भारत सरकार के पर्यटन, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के राष्ट्रीय व्याघ्र संरक्षण प्राधिकरण के निर्देश पर बेतला नेशनल पार्क का प्रत्येक मंगलवार को बंद रहेगा। रेंजर शंकर पासवान ने बताया है कि एनटीसीए के निर्देश पर यह कदम उठाया गया है। पहले पार्क सप्ताह के सभी दिन खुले रहते थे, लेकिन अब मंगलवार को पार्क का भ्रमण पर्यटक नहीं कर सकेंगे। बेतला नेशनल पार्क सहित आसपास के इलाके में नोटिस चिपकाकर इसकी सूचना आमजनों तक पहुंचाई जा रही है। साप्ताहिक बंदी का यह निर्देश पलामू बेतला नेशनल पार्क में पहली बार लगाया गया है। विभागीय पदाधिकारियों के अनुसार एनटीसीए गाइडलाइन के मुताबिक राष्ट्रीय पार्कों में साप्ताहिक बंदी करने का निर्णय लिया गया है। ऐतिहासिक केरा मेला 31 मार्च से Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में स्थित चक्रधरपुर प्रखंड में 31 मार्च से ऐतिहासिक केरा मेला का आयोजन किया जाएगा। बता दें 14 अप्रैल को माता के भक्त दहकते अंगारों व कांटों पर चलकर अपनी भक्ति की परीक्षा देंगे। इससे पहले प्रखंड में स्थित मां भागवती मंदिर केरा परिसर में केरा मेला संचालन समिति की बैठक रविवार को हुई। बैठक में निर्णय लिया गया है कि ऐतिहासिक केरा मेला को हर्षोल्लास एवं शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न कराना है। पत्ता तोड़ने जंगल गई महिला को हाथियों ने मार डाला। चाईबासा के मंझारी थाना अंतर्गत गांगी मुंडी गांव स्थित जंगल में जंगली हाथियों ने एक महिला को कुचल दिया है। मौके पर ही महिला की मौत हो गई। मृतका की पहचान मंझारी थाना क्षेत्र के गांगी मुंडी गांव निवासी 40 वर्षीय बबिंद्र कुंकल के रूप में हुई है। घटना शनिवार दोपहर की है। जानकारी मिलने पर पुलिस पहुंची, शव को कब्जे में लेकर रविवार सुबह पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। ग्रामीणों ने बताया है कि शनिवार सुबह बबिंद्र कुंकल गांव की अन्य महिलाओं के साथ जंगल में पत्ता तोड़ने गई थी, तभी हाथियों का झुंड आ गया। बबिंद्र कुंकल हाथियों को देखकर भागने लगी, लेकिन तीन हाथियों ने उसे चारों ओर से घेर लिया। चतरा में रामनवमी को लेकर अभी से ड्रोन से निगरानी। चैत्र नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है। रामनवमी की तैयारी जोरों पर है। Jharkhand के सभी जिलों में अखाड़ों की ओर से भव्य जुलूस निकालने की तैयारी की गई है। दूसरी तरफ पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम करना शुरू कर दिया है। इसी के मद्देनजर उग्रवाद प्रभावित जिले चतरा में अभी से ड्रोन उड़ने लगे हैं। जिला मुख्यालय में रविवार को टीओपी एक से ड्रोन उड़ाया गया। चतरा जिला प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि रामनवमी शांति व सौहार्दपूर्ण वातावरण में संपन्न कराने में प्रशासन की मदद करे। सुरक्षा व्यवस्था में पुलिस को भी मुस्तैद रहने के लिए कहा गया है। पुलिस ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। जिला प्रशासन के साथ साथ पुलिस प्रशासन भी सक्रिय और सतर्क है। रविवार को टीओपी वन से ड्रोन कैमरा उड़ाकर छतों की निगरानी की गई है। गढ़वा में बारिश के साथ बर्फ के टुकड़े से किसान परेशान। रविवार दोपहर गढ़वा जिले के केतार प्रखंड के विभिन्न क्षेत्रों में झमाझम बारिश के साथ ओले भी पड़े। अचानक जोरदार बारिश के साथ ओले पड़ने के कारण लोगों के घर छोटे छोटे बर्फ के सफ़ेद टुकड़ों की चादर से पट गए। यह दृश्य देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा था, लेकिन इस बारिश और ओले के कारण किसानों को काफ़ी नुकसान हो गया है। बता दें कि गढ़वा के विभिन्न क्षेत्रों में पिछले एक सप्ताह से रुक रुक कर अचानक बारिश और ओले पड़ रहे हैं, जिसके कारण खेतों में खड़ी गेहूं, मसूर, चना, अरहर, सरसों आदि रबी फसलें खराब हो रही है। बारिश और ओले के कारण फसलों में लगे दाने झड़ रहे हैं। इतना ही नहीं, फसलों में कीड़े भी लगने लगे हैं। Jharkhand में अपना जनाधार बढ़ाने में जुटी लोजपा। Jharkhand में अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए लोक जनशक्ति पार्टी के नेता अभी से तैयारी में जुट गए हैं। लोजपा का उद्देश्य Jharkhand में अपना जनाधार बढ़ाना है ताकि आगामी चुनाव में पार्टी को फायदा हो सके। बता दें, आगामी चुनाव को देखते हुए लोक जनशक्ति पार्टी भी तैयारी में जुट गई है। इसको लेकर रविवार को निवारणपुर स्थित कार्यालय में लोजपा की कार्य समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें जिले के साथ और प्रदेश भर के कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान नेताओं ने कहा है कि Jharkhand में जनता के बीच नए विकल्प के रूप में लोक जनशक्ति पार्टी उभर कर सामने आएगी। रिम्स गवर्निंग बॉडी की पचपनवीं बैठक संपन्न। रिम्स की गवर्निंग बॉडी की पचपनवीं बैठक रविवार को रिम्स में हुई। इस बैठक में सोलह प्रस्ताव पर मुहर लगी। रिम्स के नए भवन निर्माण की भी स्वीकृति दी गई है। बता दें, रिम्स के बेहतर विकास और रख रखाव के लिए रिम्स के शासी परिषद की बैठक रविवार को रिम्स में हुई। रिम्स में यह पचपनवीं बैठक का आयोजन हुआ। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में कुल सोलह प्रस्ताव पर मुहर लगी है। इसमें नए भवन निर्माण और कई स्वास्थ्य संबंधी यंत्र खरीदने की स्वीकृति दी गई। कुल पाँच घंटे तक चली इस बैठक में राज्य के स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह, कांके के विधायक समरी लाल, रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद सहित कई अधिकारी मौजूद रहे। सोमवार को होगी राजीव अरुण एक्का से पूछताछ। सीएम के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का से सोमवार को ईडी पूछताछ करेगी। उन्हें सुबह ग्यारह बजे का टाइम दिया गया है। माना जा रहा है कि इस बार राजीव अरुण एक्का ईडी के सामने पेश हो सकते हैं। cm Hemant सोरेन के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का सोमवार को ईडी के सवालों का सामना करेंगे। 27 मार्च को ईडी दफ्तर में एक्का को दिन के ग्यारह बजे हाजिर होना है। इस संबंध में ईडी के द्वारा समन जारी किया गया है। सीएम के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का अपने बेहद करीबी विशाल चौधरी के चक्कर में ईडी के रडार पर हैं। वहीं ईडी पूर्व प्रधान सचिव को विशाल को लेकर ही घेरने वाली है। इसके लिए बाकायदा सवालों की एक बड़ी फेहरिस्त भी तैयार की गई है। कैसे हाईटेक होगी Jharkhand पुलिस? केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को पुलिस आधुनिकीकरण के लिए दी जा रही सहायता राशि का उपयोग भी Jharkhand में पूरी तरह से नहीं हो पा रहा है। इसकी वजह से आवंटित धनराशि की तुलना में राज्य को प्रतिवर्ष काफ़ी कम धनराशि केंद्र सरकार द्वारा दी जा रही है। केंद्र सरकार का कहना है कि पुलिस आधुनिकीकरण के लिए जो राशि आवंटित की जाती है, उसका उपयोग प्रमाण पत्र न मिल पाने की वजह से जारी राशि कम होती है। यह जानकारी लोकसभा में गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय द्वारा दी गई। कम राशि मिलने की वजह से हर बार जो आवंटन हुआ, उसका उपयोग राज्य द्वारा नहीं किया गया। उपयोग प्रमाण पत्र मिलने पर ही केंद्र अगली किस्त जारी करता है।
बीजेपी ने कांग्रेस के सत्याग्रह को बताया नौटंकी। कांग्रेस के सत्याग्रह को भाजपा ने नौटंकी करार दिया है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी को न्यायपालिका, कानून व्यवस्था और संसद पर भरोसा नहीं है। उन्हें अब अलग न्यायालय, अलग कानून और अलग संसद चाहिए, क्योंकि ये परिवार विशेष से आते हैं। वहीं कांग्रेस के लोग राहुल के समर्थन में अलग देश की मांग न कर बैठे। कांग्रेस को देश की जनता नकार रही है तो उनकी बौखलाहट बढ़ती जा रही है। कांग्रेस पार्टी सत्ता के बिना ऐसे तड़प रही है जैसे पानी के बिना मछली तड़पती है। अब तक कानून के तहत बत्तीस सांसदों की सदस्यता समाप्त हो चुकी है, जिसमें छह भाजपा से जुड़े सांसद भी हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.